हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आ गई हूँ सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा पसंद की जाने वाली आलू के पराठे की रेसिपी, जो कि सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है और मैं बहुत ही इजी तरीके से बनाने वाली हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है डेढ़ कप लगभग गेहूँ का आटा और इसको मैंने छान के लिया है। और उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच हींग। हींग बिल्कुल भी इसकी मत कीजिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। और इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे तरीके से आटे में मिक्स कर लेंगे। और इनको मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स, इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और और इसका एक सॉफ्ट सा डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पे जो हम डो बनाएँगे फ्रेंड्स, वो बहुत ही ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारा जो पराठा है ना वो फटने लगेगा। तो मैं आपको दिखाऊँगी, एकदम लचीला सा इसका जो डो है ना वो बनना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से बाद में हम थोड़ा थोड़ा पानी थाली में लगा के ना इसको अच्छी तरीके से डो को सेट करेंगे। तो देखिए इस तरीके का लचीला हमारा डो होना चाहिए। तो बहुत ही ज़्यादा ये टाइट नहीं है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है। तो देखिए इस तरीके से मैंने तैयार कर लिया है और इसको कवर करके हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे और आगे की तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पे ले लिया मैंने बॉईल किए हुए आलू, जिनको मैंने अच्छे से छील लिया है और उसके बाद हम इसको मैश करेंगे। तो आ, मैं इसको हाथों से ही मैश कर रही हूँ, आप पोटैटो मैशर से कर लीजिए। और आप इसको कद्दूकस मत कीजिए, नहीं तो क्या होगा ना, इसमें बिल्कुल भी टुकड़े जैसे नहीं रहेंगे। तो इसमें छोटे छोटे जब टुकड़े रहते हैं ना तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है बाद में। तो मैं इसको हाथों से ही मैश कर रही हूँ। तो देखिए इसको मैश करने के बाद मैंने इसमें ऐड किया दो कटी हुई हरी मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो फ्रेंड्स, हमें नमक ध्यान से डालना है क्योंकि नमक हम आटे में भी यूज़ कर चुके हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाला नमक। तो ये जो मसाला नमक होता है ना, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये मैंने घर पे तैयार किया है। सूखी धनिया, हरी धनिया और भुने हुए इसमें मसाले डाले हैं। इसकी रेसिपी चैनल पर है, आप देख सकते हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे डाली है आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच चटपटा टेस्ट लाने के लिए चाट मसाला। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे हरी धनिया की पत्ती। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, आपको अगर यहाँ पे प्याज पसंद है ना तो आप प्याज का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं यहाँ इसमें प्याज का यूज़ नहीं करती हूँ। तो चलिए इसको हम अच्छी तरीके से कर देंगे मिक्स और इसके जो आलू होगा ना वो अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो देखिए आलू हमारा बनके हो गया है तैयार और अब हम अपना पराठा बनाएँगे। तो यहाँ पे ले लिया मैंने चकला और उस पर हम डालेंगे थोड़ा सा सूखा आटा और ये मैंने जो डो बना के रखा था ना उसको लेना है और इस तरीके से हमें थोड़ा सा इसको फैला लेना है, इस तरीके से दबाते हुए ना, जिससे कि इसमें बीच में स्पेस हो जाएगा।
तो इसको जो स्टफ़ करने में दिक्कत नहीं होगी। तो हम अपने जो आलू तैयार करके रखा था ना, उसको हम इसमें रखेंगे। तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही फिल करती हूँ, क्योंकि अच्छे से भरे होते हैं ना पराठे, तभी घर में सबको पसंद आते हैं। तो मैं थोड़ा सा आलू ज़्यादा ही रखती हूँ। तो चलिए अब हम इसको फिल करेंगे। तो इसको कैसे करना है, यहीं पे हम लोग गलती कर देते हैं और फिर बोलते हैं पराठा फट जाता है। तो इस तरीके से अंगूठे की हेल्प से हमें दबाते जाना है और दूसरे हाथ से अंगूठे और उंगली की तरफ़ से दबा, दबाते जाना है, मतलब इसको पैक करते जाना है, बंद करते जाना है। देखिए हमारा जो आलू का पराठे बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है हमारी जो लोई है ना। चलिए अब हम सूखा आटा थोड़ा सा डाल लेंगे और अब हम इसको बेलेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारा चिपकेगा नहीं और अच्छे से बेल भी जाएगा। तो देखिए इस तरीके से हमें बेलना है घुमाते हुए, जिससे हमारा जो आलू है ना वो पराठे में चारों तरफ़ से अच्छी तरीके से फैल जाएगा। तो देखिए कितने बढ़िया से अंदर तक जो है ना चारों तरफ़ आपको दिख रहा होगा कि आलू अच्छे से फैल चुका है। देखिए मैं दोनों तरफ़ से आपको दिखाती हूँ। और चलिए अब हम इसको इत, इसको इतना सा मोटा रखेंगे। देखिए अब मैंने यहाँ पे तवा गरम कर लिया था पहले से और उस पर हम इसको डाल देंगे। तो हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसको पलट देंगे। तो देखिए दूसरी तरफ़ से हल्का सा कलर आ गया है और अब हमें क्या करना है, फिर से एक बार पलट देना है। तो दूसरी तरफ़ से भी यह हल्का सा सिक चुका है। तो अब हम इस पर लगाएँगे ऑयल। आप यहाँ पे घी, बटर जो भी यूज़ करना चाहते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ और इसको अच्छी तरीके से हमें लगा देना है और उसके बाद हम इसको पलट देंगे। और इसको पलटने के बाद फ्रेंड्स हम दूसरी तरफ़ भी अच्छी तरीके से ऑयल लगा देंगे। देखिए बहुत ही अच्छे से ये पराठे जो है ना बनने वाले हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं इस तरीके से आप बनाएँगे और इसको हम दबाते हुए सेकेंगे। तो यहाँ पे फूलना शुरू हो गया है। तो देखिए कितने बढ़िया से हमारा जो अंदर की है ना लेयर अलग अलग हो जाएगी और कितना बढ़िया सा कलर आया है। फ्रेंड्स मैं आपको याद दिला दूँ, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। और देखिए फ्रेंड्स मैंने इसी तरीके से उलटते पलटते इसको सेक लिया है। तो चलिए अब हम इसको निकाल लेंगे और सेम प्रोसेस से हम अपने जो दूसरे पराठे ना उनको भी सेक लेंगे। तो देखिए मैंने इसको डाल दिया है और इसको एक बार पलट दिया, फिर दोबारा से पलट के इस पर लगाया है मैंने घी और फिर से हम इसको पलट देंगे, फिर से फिर लगा देंगे इसी तरीके से और इसको इसी तरीके से उलटते पलटते सेक लेंगे। तो देखिए कितने फूले फूले हमारे पराठे बनके तैयार हो गए। आ रहा है ना मुँह में पानी। तो सर्दियों के टाइम पे ना ये आलू के पराठे जब भी मन करे तो आप फटाफट से चाहे डिनर में बनाइए चाहे ब्रेकफास्ट में, कभी भी आप इसको बना के खा सकते हैं, क्योंकि गर्मा गर्म पराठे तो मज़ा ही आ जाता है। तो लीजिए हमारे पराठे बनके हो गए तैयार। इसको आप दही के साथ, टमाटर आलू की सब्ज़ी मैंने बनाई है, आप सब्ज़ी के साथ, अचार के साथ, किसी के भी साथ खा सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो अंदर मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने इसको कट कर दिया है। अंदर भी कितने अच्छे से इसकी जो फीलिंग है ना आपको दिख रही है आलू की। तो इसमें जो टुकड़े हैं ना ये बहुत ही अच्छे लगते हैं जब आप खाते हैं।
तो आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए।